नमस्कार प्रिय साथियों, स्वागत है आप सभी का Dr. Mukesh Pancholi के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आशा करता हूं कि आप सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। चलिए, दिसंबर का मंथ है, दिसंबर का मंथ है और क्लोजिंग हो रही है साल की। टॉपिक देख लेते हैं करंट का, करंट का टॉपिक देख लेते हैं, एक हीट वेव, हीट वेव से संबंधित एक टॉपिक देख लेते हैं। आ, आसान भाषा में समझा जाए तो ये लू है, लू से संबंधित है, लेकिन इसकी कुछ टेक्निकल क्राइटेरिया होता है जिस, जिसकी वजह से इसको हीट वेव डिक्लेयर किया जाता है। पहले न्यूज़ देख लेते हैं, इससे संबंधित एक एमसीक्यू भी होगा नेक्स्ट स्लाइड में, वो भी हम देख लेंगे। और उसके बाद हम फाइनली कुछ और इसके इफेक्ट देखेंगे कि इसमें भारत का क्या प्रभाव पड़ रहा है, ये किस तरीके की रिपोर्ट है, क्या वाकई ये गंभीर स्थिति है क्या। ग्लोबल वार्मिंग आपने न्यूज़ में काफ़ी सुना होगा, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, वैश्विक ऊर्जा में जो ताप में जो वृद्धि हुई है उसको लेकर टॉपिक हम देख लेंगे। चलिए पहले न्यूज़ देखते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट, भारत जल्द ऐसी लू का सामना करेगा जो इंसान के बर्दाश्त की सीमा के बाहर होगी। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये कहती है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है तो सबसे पहले आपको एक दो चीजें आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। एक तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे, ठीक है, और एक साथ में करंट प्रेसिडेंट कौन है वर्ल्ड बैंक के, ठीक है, प्रेसिडेंट कौन है और हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। और ये क्वेश्चन है जिसको आप बहुत आसान, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़िएगा, इस तरीके के सवाल बन सकते हैं, पहले भी आए हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विश्व बैंक समुदाय का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी संस्था विश्व बैंक संस्था विश्व बैंक समुदाय का हिस्सा नहीं है? आईबीआरडी, ठीक है, आईबीआरडी, डब्ल्यूटीओ, आईडीए या फिर आईएफसी। जो भी आंसर होगा आप कमेंट कर दीजिएगा कौन सा इनमें से वर्ल्ड बैंक का, विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक समुदाय का हिस्सा नहीं है। और कमेंट साथ में हेडक्वार्टर और प्रेसिडेंट को आप भी कमेंट कर दीजिएगा आप, ठीक है। चलिए लू के बारे में देख लेते हैं। ये बच्चे की आपने फोटो देखी है, पानी पीते हुए प्यास से परेशान, व्याकुल, हीट वेव, और साथ साथ एक और सिचुएशन बनती आ रही है, ठीक है, हीट आइलैंड बन रहे हैं, ऐसे गर्म ताप, वो अपन देख लेंगे। ये देखिए स्लाइड्स में आपको देख सकते हैं किस तरीके से ये राजस्थान वाला पोर्शन है, राजस्थान का एरिया हो गया, ठीक है, ये मध्य प्रदेश का एरिया हो गया, यहाँ थोड़ा हिमाचल या ऊपर साइड देख लें तो यहाँ थोड़ा लिटिल बिट, यहाँ थोड़ा हल्का ठंडा है, बाकी पूरे जगह देखिए पूरे इंडिया को कवर कर लिया है, पूरे इंडिया सब कॉन्टिनेंट को हीट वेव्स या गर्मी ने कवर कर लिया है। इस तरीके की स्थिति जो है वो खराब बताई जा रही है। वर्ल्ड बैंक ने भी इस रिपोर्ट को खराब बताया है। तो ग्रीष्म लहर या फिर हीट वेव है क्या? हीट वेव असामान्य रूप से उच्च तापमान की अवधि है जो भारत में मई जून माह के दौरान एक सामान्य परिघटना है और कुछ दुर्लभ मामलों में इसका विस्तार जुलाई माह तक भी देखा गया है। यानी कि आसान सिंपल शब्दों में देखा जाए तो उच्च तापमान की अवधि है, ठीक है। टेक्निकल अभी क्या है वो हम देख लेंगे, लेकिन उसके अलावा उच्च तापमान यानी कि टेम्परेचर में इंक्रीज हो रहा है जो हीट वेव है, हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर में जो वृद्धि हो रही है वो इसके अलावा एक चीज़ और होती है हीट वेव में, हीट आइलैंड भी बनते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है हीट आइलैंड। ये क्या है कि जैसे कि जैसे सपोज दिल्ली का एग्जांपल ले लो थोड़ा, सपोज ये अपना ये अपना गुजरात, ठीक है, यहाँ दिल्ली, ठीक है। तो क्या होगा कि जैसे यहाँ हाई प्रेशर है और यहाँ क्लाउड्स वगैरह बन गए, ठीक है, बादल वगैरह आ गए, यहाँ पे क्या हाई प्रेशर है और यहाँ क्या गर्मी, गर्मी की वजह से आपको पता है लो प्रेशर होता है, गर्म हो जाता है तो लो प्रेशर होगा, तो लो प्रेशर हीट गर्म हवा हल्का बन के ऊपर की तरफ उठेगी, ठीक है। तो अब क्या होगा कि यहाँ से जो साइड से हवाएं हैं वो इस तरफ इस तरफ को आएगी, जो लो प्रेशर एरिया है उस तरफ आएगी, ठीक है। लेकिन आसपास भी सराउंडिंग सारी क्या गर्म है, सारी क्या गर्म है, तो ये सारी गर्म हवा क्या यहाँ फंस के रह जाएगी, ट्रैप हो जाएगी इसमें, ठीक है। तो हीट आइलैंड एक तरीके से ये डोम बन जाएगा। सिंपल भाषा में समझे तो ये देखिए, ये ये हाई प्रेशर है, उच्च दाब है, ये लो प्रेशर है, ठीक है। लो प्रेशर क्यों है? क्योंकि गर्म लगातार गर्म होता जा रहा है, तो गर्म की वजह से लाइट डेंसिटी कम हो रही है, ऊपर की तरफ उठ रही है। फिर यहाँ से साइड से हवा आएगी इसको भरने के लिए, इसकी जगह को, ठीक है। लेकिन साइड का इलाका भी गर्म है, साइड का इलाका भी क्या है, गर्म है, तो इस तरीके से सारी हीट यहाँ पे फंस के रह जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हाई प्रेशर उच्च दाब बना हुआ है, उच्च दाब की वजह से सारी हीट यहाँ बन जाएगी। तो ये रीज़न रहता है मेनली कि दिल्ली वगैरह जैसे इलाका है जो बंद इलाका है, जहाँ पे एयर का प्रॉपर सर्कुलेशन नहीं है, वहाँ पे ये समस्या आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो आपको आई होप ये वाला टॉपिक क्लियर हुआ होगा हीट आइलैंड से संबंधित। अब इसके जो टेक्निकल पॉइंट है उसमें देख लेते हैं कि टेक्निकल पॉइंट किसे बोलते हैं कि किसी स्थान स्टेशन पे मैदानी इलाकों में, यानी कि दो एक इलाकों को, एक तो पहाड़ी इलाका हो गया, एक मैदानी इलाका हो गया, एक तो पहाड़ी इलाका हो गया, ठीक है, और एक मैदानी सिंपल प्लेन मैदानी इलाका हो गया। तो मैदानी इलाका में तो है कम से कम चालीस डिग्री, फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड हो गया, और तीस डिग्री का सेंटीग्रेड का हो गया अपने पहाड़ी इलाकों में, क्योंकि वहाँ तो ठंड रहती है, तो पहाड़ी इलाकों में तीस डिग्री अगर इतना टेम्परेचर रीच कर जाता है, इस टेम्परेचर को लगातार तीन दिन तक अगर इस टेम्परेचर की स्थिति रहती है तो उसको फिर हम ग्रीष्म लहर, उसको हम ग्रीष्म लहर या फिर हीट वेव क्राइटेरिया उसको घोषित कर देते हैं, ठीक है। या फिर पाँच से छः डिग्री का टेम्परेचर लगा एकदम से वृद्धि हो, एकदम से पाँच छः छः डिग्री के टेम्परेचर की वृद्धि हो किसी भी स्थान में, तो उसको हम हीट वेव डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है। तो आई होप कि तीन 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 क्राइटेरिया आपको क्लियर समझ में आएंगे कि मैदानी इलाका है, प्लेन इलाका है तो उसमें फोर्टी डिग्री सेंटीग्रेड है, पहाड़ी इलाका है तो तीस डिग्री सेंटीग्रेड है, और साथ में पाँच से छः डिग्री अगर कहीं भी कहीं भी किसी भी इलाके में हो जाता है पाँच से छः डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर जंप हो जाता है या ताप में वृद्धि होती है तो उसको हम हीट वेव कहेंगे। सात डिग्री या उससे अधिक की वृद्धि को उसको हम चरम चरम ग्रीष्म लहर कहेंगे, ठीक है। चरम ग्रीष्म लहर किसको कहेंगे? जब सात डिग्री से ऊपर का टेम्परेचर राइज हो जाता है। अब इसके इम्पैक्ट देख लेते हैं, प्रभाव देख लेते हैं। इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है क्योंकि इम्पैक्ट इम्पैक्ट की वजह से तो वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि ये सर्वाइवलिटी मतलब रहने के लिए, रहने लायक भी कंडीशन नहीं रहेगी ये, ठीक है। चलिए आर्थिक प्रभाव देख लेते हैं। ग्रीष्म लहर की लगातार घटनाएं अर्थव्यवस्था पर, तो उदाहरण उदाहरण के लिए कार्य दिवसों के नुकसान के कारण गरीब और सीमांत किसानों की आजीविका नकारात्मक रूप से प्रभावित होती है। ग्रीष्म लहर का दिहाड़ी मजदूरों की उत्पादकता भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ठीक है। जो बीच में पीक आवर्स होते हैं उसमें रेस्टिंग आवर्स होते हैं, पीक आवर्स हो गया काम के वक्त, उस टाइम रेस्टिंग करना पड़ेगा क्योंकि इतनी गर्म हवाएं चल रही है, उस टाइम रेस्ट लेना पड़ेगा, अंदर रहना पड़ेगा, तो बाहर मजदूरी मेहनत नहीं कर पाएंगे, तो उस तरीके से इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा उसका, कृषि पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा। क्यों? जब तापमान आदर्श सीमा से अधिक हो जाता है तो फसल की पैदावार प्रभावित होती है, जैसे कि हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश के पिछले रबी मौसम में अपनी गेहूं की उपज में नुकसान होने की सूचना दी, छः से सात परसेंट कमी होने का आशंका है, ठीक है। पैदावार जो हीट है, हीट की वजह से जो टेम्परेचर चाहिए होता है, एक एम्बियंट टेम्परेचर चाहिए होता है फसल को, किसी भी क्रॉप को एक एम्बियंट एक रिक्वायरमेंट, एक फिजिबल टेम्परेचर चाहिए होता है किसी भी फसल के ग्रोथ के लिए, तो वो टेम्परेचर उसको नहीं मिल पाएगा, इसलिए कृषि क्षेत्र में भी उत्पादकता इसकी प्रभावित होगी। पशुधन भी ग्रीष्म लहर की चपेट में आते हैं, जानवर भी बिल्कुल रहेंगे, जब ग्रीष्म लहर ये बाहर लू लपेटे में रहेंगे तो उनमें भी हीट स्ट्रेस हो गया, पच्चीस परसेंट तक की कमी हमने देखी हुई मिली है, ये रिपोर्ट्स कहती है पच्चीस परसेंट तक की कमी हमको हीट स्ट्रोक्स, लाइव स्टॉक्स में भी देखने को मिली है। बिजली के उपयोग पर भी प्रभाव, तो कूलिंग जैसे ज़्यादा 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 कूलिंग कूलिंग उस तरीके के यूज़ होगा तो उसमें बिजली बिजली आपको पता है कहाँ से आ रही है, कोल, तो कोल पे भी डिपेंडेंसी हो गई। कोल एक क्या है, non renewable source of energy है, ठीक है, नॉन रिन्यूएबल है, इसको रिन्यू नहीं कर सकते हैं, ठीक है, उससे प्रदूषण भी होता है। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से एक चीज़ है दूसरी चीज़ से लिंक्ड है, कोल, कोल की वजह से बिजली, बिजली की वजह से क्योंकि हमको कूलिंग करना पड़ रहा है, कूलिंग पे भी प्रभाव पड़ रहा है। और इसके साथ डेथ के लिए बोल रहा है कि लगभग लगभग 1.5 मिलियन यानी कि पंद्रह, वन पॉइंट फाइव मिलियन यानी कि पंद्रह लाख लोगों की मृत्यु होने की आशंका है दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस सौ, मतलब इस वर्ष, इस सदी सदी में पंद्रह लाख लोगों की जो केवल केवल हीट स्ट्रोक या हीट की वेव की वजह से, न्यूज़पेपर में आपने सुना होगा हीट स्ट्रोक आ गया, ठीक है, हीट स्ट्रोक आ गया, इस तरीके की न्यूज़ भी आपको सुना होगी। खाद्य सुरक्षा, फूड सिक्योरिटी हमने देखी, क्योंकि फूड सिक्योरिटी या खाद्य सुरक्षा क्यों, फूड सिक्योरिटी या खाद्य सुरक्षा क्यों, क्योंकि प्रोडक्टिविटी या पैदावार, क्रॉप की प्रोडक्टिविटी या फिर पैदावार जो है वो इफेक्ट होगी, पैदावार और प्रोडक्टिव इफेक्ट होगी तो डेफिनेटली फूड सिक्योरिटी पे भी उसका प्रभाव पड़ेगा। तो एक एक सॉल्यूशन के तौर पे हम क्या देख सकते हैं, एक तो ग्रीष्म लहर को प्राकृतिक आपदा के रूप में चिन्हित करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी तक ये नेचुरल डिजास्टर या फिर नेचुरल डिजास्टर या फिर प्राकृतिक प्राकृतिक आपदा में इसको शामिल नहीं किया गया है। तो क्यों नहीं क्या शामिल किया गया है इसको, प्राकृतिक आपदा में शामिल करिए, जिससे कि इसके समय टाइम टाइमली रहते हुए इसके मेजर्स लिए जा सके, कूलिंग और रिक्वायरमेंट को कम कर जा सके, छत ऐसी बनाई जा सके, बिल्डिंग मटीरियल इस तरीके का इस्तेमाल किया जा सके, drought resistant crop, temperature resistant crops बनाई जा सके।
ठीक है। तो यानी कि टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा रोल है, कूलिंग नेचुरल तरीके से हो सके, इस तरीके से सभी पॉइंट्स देखने को आपको मिलेंगे। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से समराइज कर देते हैं, क्योंकि छोटा सा एक तो मैंने हीट आइलैंड के बारे में बताया था, पहले तो ग्रीष्म लहर के बारे में बताया था आपको, ठीक है। पहले तो आपको ग्रीष्म लहर के बारे में बताया था, सामान्य general rise in temperature, notes बनाए तो इसी तरीके से बनाइए जनरल राइज इन टेम्परेचर के बारे में। फिर उसके बाद कुछ एक क्राइटेरिया थी कि प्लेन्स मतलब नॉर्मल एरिया में कितना है, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड है, और हिली एरियाज यानी कि पहाड़ी इलाकों में कितना है, तीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर है, ठीक है। और ये जनरली छः से सात डिग्री या पाँच से छः डिग्री टेम्परेचर राइज होता है किसी भी एरिया का, तो उसको हीट वेव ऑफिशियली उसको हीट वेव डिक्लेयर कर देते हैं। ये नेचुरल डिजास्टर में है नहीं। फिर इसके इफेक्ट हमने देखे किस किस क्षेत्रों में हुआ, एग्रीकल्चर सेक्टर में हमने इसका इफेक्ट देखा, इंडस्ट्रियल सेक्टर में हमने देखा वर्किंग आवर्स कैसे कम हो जा रहे हैं, कूलिंग इफेक्ट को देखते हुए हमने नेचुरल रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेस में देखा, ठीक है, renewable non renewable sources coal में देखा हमने, कोल पे कैसे डिपेंडेंसी बढ़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत ज़्यादा बढ़ेगी, फूड सिक्योरिटी भी हमने देखा, खाद्य सुरक्षा पे हमने देखा, और एक इसको प्राकृतिक आपदा के रूप में, नेचुरल डिजास्टर के रूप में इसको इसको इंक्लूड कर लेना चाहिए, प्राकृतिक आपदा के रूप में इसको चिन्हित करना चाहिए। चलिए इस तरीके के वीडियोस आई होप कि आपको समझ में आए होंगे। बार बार न्यूज़ में रहते हैं तो आप प्लीज़ इसको गौर कीजिएगा। और जो स्टार्टिंग में क्वेश्चन पूछा है वर्ल्ड बैंक के, वो बिल्कुल बताइएगा वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट कौन है, और साथ में एक क्वेश्चन था कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप से कौन संबंधित, कौन सा ग्रुप है जो संबंधित नहीं है। तो जो भी आंसर होगा वो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।